ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। आप सभी का आपके चैनल में एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है। आपको कौन सा रत्न पहनना चाहिए जो आपकी किस्मत के तालों को खोल सकता है? क्योंकि रत्नों में जितनी शक्ति होती है उतनी शक्ति किसी में नहीं होती है। जितनी शक्ति रत्नों में होती है उतनी शक्ति मंत्रों में होती है। तो आपकी राशि के जातक को कौन सा रत्न पहनना चाहिए जिस रत्न को पहनते हुए आपको कई सारे फायदे हो? क्योंकि मुझे बहुत दिनों से इस विषय को लेकर कमेंट्स मिल रहे थे कि हमें कौन सा रत्न पहनना चाहिए, कैसे पहनना चाहिए, किस वार को पहनना चाहिए और किस उंगली में पहनना चाहिए। क्योंकि रत्नों में जितनी शक्ति होती है उतनी शक्ति मंत्रों में होती है और जितनी मंत्रों में होती है उतनी रक्तों में रत्नों में होती है। तो यही जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि आपको कौन सा रत्न पहनना है दोस्तों। लेकिन उससे पहले आपको एक बात मैं कह देना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट्स में भोलेनाथ का कोई एक नाम लिखें और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आप अपनी कुंडली का एनालिसिस आप हमसे करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर नंबर चल ही रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लें, अपॉइंटमेंट लेकर बात कर सकते हैं। उसका फीस, उसका शुल्क लागू है दोस्तों। सबसे पहली बात कि जब भी रत्नों का सिलेक्शन करें, आप अपनी राशि के अकॉर्डिंग बहुत सारे वीडियो देखकर वो रत्न खरीद लेते हैं और उन रत्नों को पहन लेते हैं। ऐसा कभी नहीं हमें करना चाहिए। रत्न को धारण करने से पहले हमें एक अच्छे ज्योतिषी से अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाएं, उसके बाद वो जो रत्न कहें उसे पहनें। दूसरी सावधानी ये रखना है कि रत्नों को समझने के बाद आपको कुछ दिनों तक उसे अपने पास रखें, सात आठ दिन तक उसके क्या इम्पैक्ट पड़ रहे उसे आप खुद महसूस करें, फिर आगे बढ़े। तीसरी बात है कि कई बार रत्नों के नेगेटिव इम्पैक्ट भी होते हैं, तो अगर ऐसा कुछ भी प्रभाव आपको दिखता है तो रत्नों को तुरंत अपने पास से उतार दें। तीस चौथी बात है कि अगर मान लीजिए कोई रत्न नहीं पहनना चाहते हैं तो गुरु मंत्र ओम नमः शिवाय ले, वो भी रत्नों से ज़्यादा फायदा आपको दे सकता है। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना। ओम नमः शिवाय।